अरविंद केजरीवाल के खिलाफ अब सीबीआई ने दाखिल की चार्जशीट। पहले ED ने बनाया था आरोपी। ED के बाद अब सीबीआई ने भी दिल्ली में हुए कथित शराब घोटाला मामले में सीएम अरविंद केजरीवाल और अन्य आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की है। सीबीआई ने यह चार्जशीट राउज एवेन्यू कोर्ट में दाखिल की है। सीबीआई ने पिछले दिनों तिहाड़ जेल से अरविंद केजरीवाल को गिरफ़्तार किया था। सीबीआई ने अरविंद केजरीवाल को राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया था। वहाँ से दिल्ली के सीएम को सीबीआई रिमांड पर भेजा गया था। सीबीआई रिमांड के बाद कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल को फिर न्यायिक हिरासत में तिहाड़ जेल भेज दिया था। वहीं मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ED की गिरफ्तारी से अरविंद केजरीवाल को राहत मिली थी, जब सुप्रीम कोर्ट ने उनको अंतरिम जमानत दी थी। सीबीआई से पहले ED ने अरविंद केजरीवाल को गिरफ़्तार किया था। अरविंद केजरीवाल के बारे में ED ने अपनी चार्जशीट में दावा किया है कि दिल्ली में हुए कथित शराब घोटाले के वो किंग पिन हैं। ED ने अपनी चार्जशीट में यह भी दावा किया है कि अरविंद केजरीवाल ने शराब घोटाले में शामिल साउथ कार्टेल के लोगों से 100 करोड़ रुपए घूस अपनी पार्टी के लिए ली। इसके अलावा भी अतिरिक्त धन की मांग की थी। ED और सीबीआई ने मंगुटा रेड्डी समेत कई अन्य आरोपियों के बयानों के आधार पर अरविंद केजरीवाल को शराब घोटाला का आरोपी बताया है। ED ने कोर्ट में यह भी कहा है कि 100 करोड़ रुपए साउथ कार्टेल से मिले। उसमें से 45 करोड़ रुपए का इस्तेमाल गोवा के विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी के प्रत्याशियों के प्रचार के लिए किया गया। वहीं अरविंद केजरीवाल का कहना है कि उनको राजनीतिक साजिश में फंसाया गया है। केजरीवाल का कहना है कि दिल्ली में कोई शराब घोटाला हुआ ही नहीं। अरविंद केजरीवाल ने कोर्ट में यह भी कहा है कि ED या सीबीआई को घोटाले से जुड़ा एक पैसा भी नहीं मिला और न ही दोनों जाँच एजेंसी मनी ट्रोल का पता ही लगा सकी है। सीबीआई के हाथ गिरफ्तारी के खिलाफ अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली हाईकोर्ट में अर्जी दे रखी है। अगर कोर्ट ने उनको जमानत दी तो अरविंद केजरीवाल जेल से बाहर आ सकेंगे।